हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूं जो यदि आप ध्यान में रखेंगे तो आपको आपके मामलों को अपने पक्ष में कराने में आसानी हो जाएगी। देखिए दोस्तों, ये लिटिगेशन का फील्ड होता है। यहाँ पर क्या है कि जब आप कोई कदम उठाते हैं तो उससे पहले आपको गाइडेंस चाहिए, लेकिन अमूमन क्या होता है कि आदमी पहले कदम उठा लेता है और उसके बाद गाइडेंस लेता है, तब तक चीज़ें गलत हो जाती हैं, उसके बाद फिर ऑप्शन ज़्यादा कुछ रहते नहीं। ऐसे दोस्तों कई सारे कॉल्स आते हैं जहाँ पे लोग कहते हैं कि साहब मैंने ये एक्शन ले लिया है, अब आप मुझे बताइए कि जिस डायरेक्शन में मैं जा रहा हूँ वो सही है या गलत है। क्या लॉजिक हुआ इसका? ठीक है, आपको ये पता चल गया आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं, लेकिन आप कर क्या लेंगे जब आपने एक बार गलत स्टेप ले लिया तो ले लिया। लाइक आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूँ। कल मेरे पास एक कॉल आई, वहाँ पे एक बंदे की वाइफ ने 125 सीआरपीसी का केस फाइल किया और अपने हस्बैंड की जो सैलरी है वो 45,000 पर मंथ दिखा दी। लेकिन जो हस्बैंड था, हस्बैंड प्राइवेट जॉब में था और उसने क्या किया, अपनी तरफ से जो अपनी सैलरी थी वो 70,000 पर मंथ दिखा दी कि मुझे 70 मिलती है। उसके बाद वो मुझसे फ़ोन करके पूछता है साहब ऐसा हो गया, अब आप बताओ क्या हो सकता है। अब क्या हो सकता है, इंटरिम मेंटेनेंस के ऑर्डर पे फाइल लगी है, डब्ल्यू एस आप दाखिल कर चुके हैं, उसमें खुद आप एडमिट कर रहे हैं साहब ये गलत कह रही है, 45 नहीं है, मेरी सैलरी तो 70 है, तो इसका परिणाम क्या होगा। अब आप कह रहे हैं साहब मेरे से तो गलती होगी, ऐसे तो मेरा मेंटेनेंस ज़्यादा बन जाएगा, लेकिन अब उसमें क्या हो सकता है, वो चीज़ तो पहले हो सकती थी, आपने डब्ल्यू एस डाला तब हो सकती थी, या डब्ल्यू एस डालते ही आपको ध्यान आता है कि हाँ भाई ऐसा है, आपको कोई गाइडेंस मिलती है और उस गाइडेंस को लेकर के आप उसको अमेंड करा लेते। आज जब आपने डब्ल्यू एस दे दिया, आज जब आपने एफिडेविट दे दिया, आज जब आपकी इंटरिम पे आर्ग्यूमेंट हो गया, सब कुछ हो गया, फाइल ऑर्डर पे, अब उसमें थोड़ी कुछ होगा, अब तो 70 के हिसाब से ही मेंटेनेंस बनेगा। तो मेरा एग्जैक्टली यही कहने का मतलब है, कई लोग होते हैं अपनी तरफ से डाइवोर्स केस फाइल कर देते हैं, उसके बाद कहते हैं सर मैंने डाइवोर्स केस फाइल कर दिया, अब मुझे यह गाइडेंस चाहिए कि क्या मैं सही डायरेक्शन में जा रहा हूँ या गलत डायरेक्शन में जा रहा हूँ। मतलब मेरी समझ से बिल्कुल बाहर है कि आप क्या बोल रहे हैं, क्या क्वेश्चन कर रहे हैं। अगर आपको ये कह दिया जाए कि आप गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं तो क्या वापस आ जाएंगे, कैसे आएंगे? ये वो बच्चों की पेंसिल और रबर नहीं है कि पेंसिल से पहले बना लिया उसके बाद रबर लेके मिटा लिया अगर गलत है तो। यहाँ जो हो गया सो हो गया, एक बार होगा। अब आपके ऊपर है जल्दबाजी में स्टेप लेते हैं या सोच समझ के स्टेप लेते हैं। जल्दबाजी किस बात की होती है, साहब मेरे पे तो इतने मुकदमा हो गए, अब तो मैं इसके साथ रहना नहीं चाहता हूँ, और दे फटाफट एकदम से डाइवोर्स का केस फाइल हो जाता है। उससे पहले आप विचार नहीं करते, उसके बाद फाइल करने के बाद आप विचार करते हैं। आप पहले विचार कीजिए, आराम से ठंडे दिमाग से महीना, दो महीना, तीन महीना सोचिए, क्योंकि आगे सालों का मैटर है, एक गलती और सालों खराब, तो इसलिए आपको सोचना चाहिए। दोस्तों कुछ कई बार ऐसी भी चीज़ें हो जाती हैं जो थोड़ा सा बाकी चीज़ों से हटके होती हैं। अभी कुछ ही दिन पहले 7 सितंबर 2022 को माननीय supreme court का एक जजमेंट आया और जिनका वो जजमेंट है उन्होंने पर्सनली मेरे को जजमेंट भेजा कि साहब ये मेरा जजमेंट आया, आप इसको भी, इस पर भी वीडियो बना दीजिए। अब दोस्तों उस मामले में क्या था, वाइफ ने एक ट्रांसफर पिटीशन डाल दी थी। जैसे कि जनरली वाइफ करती है, अगर आप डाइवोर्स केस फाइल करते हो, सेक्शन 9 फाइल करते हो, तो उसे अपने प्लेस पर ट्रांसफर कराने के लिए एक ट्रांसफर पिटीशन डालती है।
जनरली ये होता है कि वाइफ के प्लेस पे ट्रांसफर हो भी जाता है। इस मामले में डिफरेंट ये था कि ट्रांसफर पिटीशन वाइफ ने भी डाली हुई थी और ट्रांसफर पिटीशन हस्बैंड ने भी डाली हुई थी वाइफ के मुकदमों को अपने यहाँ पे लाने की। लेकिन जब कोर्ट ने सुना तो कोर्ट ने दोनों ट्रांसफर पिटीशन को एक साथ सुना और सुनने के बाद कोर्ट ने ऑर्डर किया कि भैया दोनों ही ट्रांसफर पिटीशन में कोई मेरिट नहीं है और दोनों ही ट्रांसफर पिटीशन डिसमिस कर दी। यानी वाइफ का जो केस था वो हस्बैंड के प्लेस पे ट्रांसफर नहीं हुआ और हस्बैंड का जो केस था वो वाइफ के प्लेस पे ट्रांसफर नहीं हुआ। तो दैट्स वाई वो कहना चाह रहे थे कि वाइफ की ट्रांसफर पिटीशन डिसमिस हो गई है तो आप इस पर एक वीडियो बनाइए। लेकिन साथ ही साथ मैं ये भी कहूँगा कि ये बहुत ही रेयर केसेज में होता है, जनरली ऐसा नहीं होता। जनरली ट्रांसफर पिटीशन जो है वो एडमिट हो जाती है वाइफ की। देखिए दोस्तों, जब मैं छोटा था ना, मैं भी बहुत जल्दबाजी करता था। लाइक जैसे कोई गाड़ी खरीदनी है, कोई बाइक खरीदनी है तो बस अभी के अभी ले लो, तुरंत ले लो। फिर जैसे जैसे मेच्योरिटी आती गई तो लगा कि यार इस तरह से फैसले गलत हो जाते हैं और कई बार हुए भी। काफ़ी बड़ा अमाउंट डाल दिया, गाड़ी लिया, उसके बाद रियलाइज हुआ कि गाड़ी उतनी अच्छी नहीं है और ऑप्शंस अगर देख लेते तो ज़्यादा अच्छा होता, लेकिन तब नहीं देखे, तब जल्दबाजी करी। एक क्रेज होता है उस समय पे कि बस फटाफट गाड़ी ले लें। तो कहने का मतलब ये चीज़ें गलत हो जाती हैं। आप अगर आराम से सोच समझ के काम करते हैं तो ही आप लिटिगेशन में चल सकते हो। यहाँ गलतियों को सही करने का मौका नहीं मिलता। यहाँ जब गलती करते हो उसके बाद जो खाई होती है, खाई का नाप बढ़ता जाता है, जो कठिनाइयाँ होती हैं उनका लेवल बढ़ता जाता है, प्रताड़ना का लेवल बढ़ता जाता है। तो ये आपको सोचना है, आपको समझना है कि कब कब और कैसे कैसे आपको आगे बढ़ना है और कब कब और कैसे कैसे अपने दिमाग को शांत रख के पेशेंस रखना है। कई बार दोस्तों ऐसा भी होता है कि कुछ लोग पूछते हैं सर हम क्या करें, हम कहते हैं आप कुछ मत करो, ये आपके लिए सबसे बेहतर एडवाइस है। तो सामने वाले को लगता है कि यार मैं बंदे से एडवाइस ले रहा हूँ, कह रहा कुछ मत करो, क्योंकि उस वक्त कुछ ना करना आपके लिए बहुत बढ़िया है। अगर आप कुछ कर देते हैं आप पचास मुश्किलों में फंस जाते हैं। वहीं अगर आपको एक महीना रुक के या दो महीना रुक करके कोई रिलीफ मिल सकता है तो आपके लिए क्या बेहतर एडवाइस होगी। जरूरी नहीं है कि हमेशा आपको टेक्निकल लंबी चौड़ी एडवाइस दी जाए वही बेहतर हो सकती है। कई बार होता है कि आपको एक लाइन कह दी जाए कि भाई अभी शांत बैठ जाओ, कुछ मत करो, जो हो रहा देखने दो, इसके बाद प्लान करते हैं। कई बार ये इतनी छोटी सी लाइन किसी की लाइफ बदल सकती है। तो सारी चीज़ें हर एक व्यक्ति के पर्सनल मैटर पर डिपेंड करती हैं। जो videos भी होते हैं जनरलाइज होते हैं, जनरलाइज जो चीज़ें होती हैं उससे आप समझ सकते हो चीज़ों को कैसी होती है, लेकिन उसको एज इट इज अपने मामले पे कभी भी अप्लाई मत करना। सबसे पहले आपके जो भी वकील साहब हैं जिनसे भी आप सलाह लेते हो उनसे पूछो, समझो चीज़ों को आराम से और जितनी नॉलेज ले सकते हो लो, उसके बाद कोई स्टेप लो। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.